हेलो एवरीवन, क्वेश्चन का स्टेटमेंट है so that the function f Z to Z, Z हमारा इंटीजर के लिए, मतलब integer to integer define by f x is equal to x square is neither one one nor onto. मतलब आपको एक फंक्शन गिवन है जेड टू जेड में f x is equal to x square, ये ना ही वन वन है और ना ही ऑन टू है, ये हमें प्रूव करना है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हम लोग लेट फंक्शन को डिफाइन करेंगे, तो given f integer to integer f x is equal to x square, ठीक है। अब वन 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 में यहाँ पे लेट करेंगे x one x two belongs to, यहाँ से लेट करेंगे मतलब integer, such that f x one is equal to f x two put करेंगे, ठीक है। F x is equal to x square है तो एफ एक्स वन हो जाएगा एक्स वन स्क्वायर और हो जाएगा एक्स टू स्क्वायर, ठीक है। अब क्योंकि आपका एक्स वैल्यू ले रहा है, x one x two value ले रहा है इंटीजर, इंटीजर हमारा प्लस माइनस दोनों होता है, तो इसलिए एक्स वन आएगा प्लस माइनस एक्स टू, ठीक है। अब ये प्लस माइनस आ गया, सिर्फ x one is equal to x two नहीं आया, तो इसका मतलब f is not one one, function हमारा क्या है, वन वन नहीं है। अब इसको ऑन टू चेक करते हैं, ठीक है ना, क्योंकि वन वन के लिए क्या आता है, सिर्फ एक्स वन बराबर एक्स टू आता है, ठीक है। अब वन वन कैसे चेक करेंगे, सबसे पहले लेट करेंगे f x is equal to y, y कहाँ से लेट करेंगे, यहाँ से, मतलब बिलोंग्स टू इंटीजर, ठीक है। अब एफ एक्स की वैल्यू कितनी है, x square is equal to y, x आ जाएगा प्लस माइनस रूट वाई। मगर देखो यहाँ पे रूट वाई, अगर वाई में आप कोई इंटीजर वैल्यू पुट करो जैसे कि फाइव, अगर आपने फाइव पुट कर दिया तो रूट फाइव क्या होता है, इंटीजर नहीं होता, जबकि एक्स क्या है, इंटीजर है। इसका मतलब ये जो रूट वाई है ये नॉट बिलोंग्स टू इंटीजर है for some y belongs to integer, ठीक है ना। या फिर आप कोई ऐसी वैल्यू भी दे सकते हो जैसे कि माइनस वन पुट कर दिया, नेगेटिव पुट कर दिया, वाई को माइनस वन पुट कर दिया, तो माइनस वन तो आपके पास इसको डिफाइन ही नहीं कर रहा। माइनस वन अगर पुट करोगे तो रूट माइनस वन तो डिफाइन ही नहीं होता, ठीक है। तो इसको इस तरीके से लिखेंगे, लिखेंगे एग्जाम्पल के लिए, जैसे कि y is equal to for y is equal to मान लो फाइव मान लिया, y for y equal to five belongs to integer, there is no x belongs to integer. इसके y को अगर हम फाइव पुट करते हैं तो इसके लिए कोई भी x नहीं है जो कि इंटीजर हो, ठीक है। और यहाँ पे साथ में लिखते हैं such that f x is equal to y, ठीक है ना। तो इसका मतलब y is equal to five z does not have pre image, ये अपनी प्री इमेज नहीं बना पा रहा है इन जेड, तो इसका मतलब F is not onto, तो इसका मतलब एफ क्या हो गया, ऑन टू नहीं है, ठीक है।